नमस्कार मैं हूँ राजेश बहुत बहुत स्वागत है आपका हमाइस खास बात्चीतम और मुद्दा में जियां किसानों के दर्द को लेकर किसानों के मुद्दे को लेकर कॉंग्रेश बार-बार संसद में दस्तक दे रही है बीजेपी को इसे लेके घोरापती है, इस तमाम मसले पर बादसीत करने के लिए हमारे साथ आज कई विशेश महमान मौझूद हैं, खासकर दो सांसत मौझूद हैं, चुनिलाल भाई गोहल और संकर भाई बेगर, साती हमारे साथ एनलिस्ट हैं, दुरुगे सुपाध्याय, और इन सारे महमानों सा आज हम जानने कोईश करेंगे, कि क्या ये मुद्दा वाकई में देश के लिए हम है, आप सारे महमानों का बहुत स्वागत हैं, चुनिलाल भाई सबसे आप से, जब भी आप आते हैं, तयार होके संसत में आज एक नई फूर्ती के साथ जा रहे हैं, नई रूप रेखा के साथ, आज कुछ नया सुनने को मिलेगा, नया भहस करेंगे, नए मुद्दे को लेंगे, किसानों का मुद्दा बार बार कांगरेस आजेती, राहुल गांधी लेके आते हैं, कोई नेता आके ले आता है, प्रस्नकाल रोको, चर्चा करो, वो करो, बार एटली बदी चिंतित चे फार्मोरों माटे, खेडूतों माटे, कि आनी पेलानी जे सरकारों जे कैरू, तमने दाखलों आप हरियानानों, हरियाना माँ बे लाख हेक्टर जमीन खेडूतों ने लह लवा मावी, कोंग्रेस नी सरकार है, आज चुदी खेडूतों एक रूप साथ वरस्थी सरकार रही कौंग्रेस नी, सुगह रूप खेडूतों माटे, आज आतमतिया करेचे, तमें आकडा जोओ, तो जे बेजार चौधनी पेला खेडूतों इजे आतमतिया करीचे, आज ना आकडा करता हुदू आकडा चे, शाहिब हुआ अपने बात करूं, आतो कोंग्रेस पासे अत्यारे विजो कोई मुद्धोज नथी विजो मुद्धोज नथी एटले पोताना रोटला से को अमाटे ए लोगवा राजनिती कर चे वह अपने को राहूल गांधी बेस्ट वे आज हुआ में कवात करूं का संसत एक बेस्ट प्लेस से के तमारों अवाज आज तमें यह एरेंज पब्लिक भेगी करीने तमें यह जरे लाव प्ला क्या अमना 22-24 प्ला या लोकों ने बेगा करीने कई रोटो सूप फाइदो मेरों ने किटला लोकों था त्री सजार थी बधू लोकों नोता अन्य एबद्दा एरेंज पीपल इट वसे एरेंज जाटना में विजाल बनावानी चिह मारण जीष जवानों चेक प्यूस तंत्र आमरी रेलवय चेमार वार ठीशपीटल ने को मिधळ पनावनी चेए जहं आमारा आची हें वानों छेश्ड नेजी बीग एड़ख छे, मार पुलीस तंत्र आदेग तान्टर चेमारी रेलव सरदहाइब कानल साथ एक जमीन आझे समय जामीन लेवा निसे सप्ट्याँ जमीन नो जे मार्केट भाव ग्लोच पोद घिलंग आजो सप्ट्टम्चत एक जमीन गवाव शेफ्टोट लाख भिगाना एक जमीन तमेल इस लोड लग विगामा बिजीजमीन आटू फीकिन यहा अपने को आपने कि आपना के तरमाथी जय लो रस्तो गएयो आई नो है तो ज़ाइब नीजियो के मोटी जमिन चे पहले बहें जबब गया समय तुमारी जमीन मिद्गी है विट्वय ऊपने जवानी चे लिए याण है नाव्य जमिन चार गणों दस गणव थे जो लोग छे आखा इंदूस्तानी अंदर आप चारे बाजू से निकड़ी पीड़ा से आलोको जे केवाता नेता हो जेने साइठ परसुदी तो कोंके खेड़ू तोनों कहीं विचाहिरूनी या तियार निकड़ी पीड़ा से नरंदमोधी जी ने बदनाम करा मटें पर तमारा बदनाम करा जो मूटी तो उठाया कि हम जो जमीन ले जा रहे हैं पॉजिटिव डेवलपमेंट के लिए ले जा रहे हैं क्या आपको लगता है किसान पूरे देश की जगर संदशना आप देखें किसान बहुत सारे ऐसे किसाने जिनके पास बहुत चोटे जमीन हैं चोटे एकर में हैं आधे एकर में जमीन हैं तो उसको लेके बार-बार विपत्ष एक आरोप लगाती है कि छोटे किसान है उनके जमीन चीन रही है बड़े किसान को और जो राहूल गांधी बार-बार संसत में बोलते हैं कि इंडस्क्रिस्ट के फेवर में सरकार ऐसा करने जा रही है हम चाहें इसने बार-बार एक खुशी दिया है कि जो किसानों की जमीन ली जाएगी कोई प्राइवेट पार्टनर्सिप के लिए नहीं है इस सरकार के काम के लिए मालोग कोई हाईवे रस्ता निकलता है रेल्वे निकलती है और तकी बनानी है कॉलेज बनानी है इसके लिए ली कानून से ही कोंग्र्स ने लाखो यकर पूर एंदुस्तान में किसानों की लेली है और इस पूरान कानून जा था वो किसान की हीत महीं नहीं था इसमें बदलाव लाने के लिए मोदीजी में पहल की है मोदीजी जाहर में हमसर में भी के चुके है हमारी मेटिंग मेंabile कह नक किसानों की हित की ऐब ही साहन हम तो गजह एक बीजस को look कि तक इसके में नुप्सान नहीं है और कॉंगर Cassius का शोचनी किया उसको कुछ दिया नहीं है कि इसनुको गरीब गरीब लखाया भी जितने अत्म हुत्य हुई घतनि है चनुऄ अब हमारे साथ बरिष्ट पत्रकार और अनलिस्ट है द्रुगेश उपाजिया जी, सर इस बातचित के बाद द्रुगेश जी यह लगता है, यह उन्होंने कहा कि यह एक एरेंज पॉलिटिक्स है, चुन्नी भाई ने आरोप लगाया, कि यह कॉंग्रेस का एरेंज पॉलिटि के दें, क्योंकि जो प्राइबिट पार्टी आएगी, वो अपने हिसाब से जमीन खर देगी, तो कहीं भी खरी देगी, कहीं भी बेचेगी, तो सरकार अगर उसमें इन्वाल्व होती है, तो एक बीच का एक निकलता है, और वो डिसिप्लिन दुए में उसका एक उसको आपने एक मुद्दा दे दिया, मैं उनुन सारी बातों से सहमत हूं, जो प्राइलमंतरी चाहते हैं, प्राइलमंतरी का मोटिव गलत नहीं है, प्राइलमंतरी देश का विकास चाहते हैं, वो इंडूर्ष्ट्री को बढ़ावा दिना चाहते हैं, वो जितने भी सरकार जो है इसको जो लुगो पर हो गई उतने जुट्ने जोर्च तो और इतने जल्दबाजी में संस्याथक जो है इना रूप में आई कहीनी आनल ऐनसर्कार्ट को लागू कराने के चकर में मुझे लगता है कि फ्कर मम व्लैच है जो इन डुबात कहुता कि आप अब सरकार जो है लोगसमा में आपकी मज़र्टी लोगसमा में आपका में नहीं है जाएट बाते कि वहाँ पर वो लोग अलंगा डालेंगे और यही काम हो रहा है जो राहुल गानी जो पिछले दो महिनों से मतलब बाहर थे वो आते ही इतना अग्रेसिव हो करके उन्होंने मुझे लगता है कि खुद प्रधानमंत्री और उनकी सरकार को भी स्थोचना होगा कि आखिर कौन से आपने नौ आमेंडमेंट उसमें कर दिये आपका यह कहना है कि बहुत ही प्रो पार्मर्स हम जो है यह बिल है लेकिन कहीं ने कहीं जो ग्रासरूट पर जो किसान है उसके उसके पास सहर में ऑपका मोटीव किल्गी में उंस नि दूति आपने बैठे बैठा एक कॉंग्रेस को एक दे दिया दूसरा कि जो मोदी जी का मोटिव है डेवलप्मेंट को लेके वह कहीं ने कहीं संगठन के अस्तर से या सरकारी एजनसी के अस्तर से वहां तक नहीं पहुंच पा रहा हूं मैसेज मोदी जी देना चाहते हैं उसको लेके एक dal राका कुछ और शोच रही है मैसेज कुछ और जा रहा कि कहीं सरकार के कि कम्जोड़िस में इनकी बात से मैं समयत मैं होता हूं यह अनंद आनद में लाया गया है अभी आख बताईए एक साल से हमारी सरकार दूरें एक साल में कूंसी जमीन हमने लेली है है आप बताईगी अगर लेना चाहते हैं आप सरकार मोच्व सरकार से अब नहीं लिए अब कोछ किया नहीं यह तो दिखो विद्याक लाना हर संसर सेट्ट में विद्याक लाना जरूरी और जरूरी यह विद्याक आया है और बिल आपास होने वाला है मैं आपको बताओं में पहले भी कह चुका हूं हर्यान की बात बताओ तो लाख हेकटर जमीन अर्यान की पिछली सरकार नी ली ति आज तक क्यों क्यों पैसानों के लिए लिए हुझ तो तभी आपके दिल में किसानों के लिए दया नहीं थी उसटेम क्या कर रहते हैं आज आप किसानों के लिए चल रहे हैं क्योंकि आपके पास कोई मुद्दा नहीं है नरंदय मोदी जी एक करना चाहते हैं कि पूरे देश के अंदर ऐसा काइदा बने किसानों को भी पिछले सालों में कोई तकलिफ नहों उनको भी अच्छा मुआफजा मिले उनका बेटा नो तो उसका बेटे को जब नोकरी मिलेगी पर्मेनन नोकरी मिलेगी गवर्मेंट में आप यह तो सोचिए डेट विगाजमिन में क्या मिलता है अच्छा दूसरी बात मैं एहम बात अभी करना चाहता हूं कि जितने भी हमारे किसान है उन एक किसान के घर का एक बेटा सहर में जाता होगा आप यह बात मानते होने मेरे हमारे जवान है अमारे यहां इसमें नोकरी कर हूँ नोग कर रहे तहीं लोग गाहों से आते हैं उनकी लंक सेहर की तरह रहती है आज खेत कुछ मिला नहीं है आख की मिलता नहीं है और हर्य coração मिलता जैंँION के सान के बेटे को उनोक जो पूरा माहोल बिगाडने जा रहे हैं ने मैं आपको बता हूँ के दूद है पूरा दूद का एक कोटरा भरा हुआ है उसमे थोड़ी साही आप डाल दोगे तो क्या होगा दूद थोड़ा कलर हो जाएगा यह फिला रही है यह फिला रहे हैं बागी जब किसानों के पास ज आप जो कह रहे हैं कि यह माहोल बिगारा जा रहा है अगर एक बुंद स्याही अगर डूद में ढाल देंगे तो दूद का कलर धिरे जरे आपको चेंज दिखने लगता यह चुन्नी भाई बीजेपी के नेता का आरोप है कि इस तरह से माहोल बिगारा जा रहा हम बिदे बा झाल झाल